तो दोस्तों, Russia और Ukraine के इस लड़ाई में जहां पे Ukraine संपूर्ण रूप से Russia को मात देने में समर्थ नहीं है, तो वहीं पे ये भी सही बात है कि Russia भी संपूर्ण रूप से Ukraine को मात नहीं दे पा रहा है। अब तक के करीबन दो महीने के लंबे लड़ाई हो चुका है, जहां पे Ukraine के कई सारे बड़े शहर खंडर में तब्दील हो चुका है, लेकिन वहीं पे ये बात भी सही है कि Russia को भी भारी भरकम नुकसान झेलना पड़ रहा है। दोस्तों, साठ दिन के इस लड़ाई में Russia के कई सारे बेहतरीन हथियार Ukraine के द्वारा मार गिराया गया, जिनमें Russia के बेहतरीन से बेहतरीनतम अटैक हेलीकॉप्टर से लेके बेहतरीन फाइटर और फाइटर बॉम्बर तक शामिल है। और दोस्तों, फिर से एक बार खबर ये आ रहा है कि Ukraine के द्वारा Russia के सबसे बेस्ट fighter aircraft मतलब और एक Su-35 aircraft को तबाह कर दिया गया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से Ukraine ने Russia के और एक Su-35 aircraft को मार गिराया है। तो दोस्तों, Russia के जो Sukhoi Su-35 fighter aircraft है, ये कोई स्टेल्थ aircraft नहीं बल्कि एक फोर प्लस प्लस जनरेशन का ऐसा fighter aircraft है जिसे एक फॉर्मेडेबल fighter aircraft के रूप में भी देखा जाता है। इवन सुखोई Su-57 आने से पहले यही Russian Air force के सबसे ताकतवर aircraft भी था और अभी भी इन एयरक्राफ्टों को ही Russian Air force के बेड़े के बैकबोन के रूप में पहचाना जाता है। पर Ukraine और Russia का लड़ाई जब से शुरू हुआ है तब से इन एयरक्राफ्टों के ऊपर भी एक तरीके से ग्रहण लग चुका है। दोस्तों, लगातार खबर आ रहा है कि Russia के Su-35 एयरक्राफ्टों को भी Ukraine के द्वारा surface-to-air मिसाइलों के द्वारा शिकार बनाया जा रहा है। दोस्तों, तेईस April के दिन यूक्रेनियन आर्म फोर्सेस की तरफ से एक रिपोर्ट जारी करते हुए बताया गया कि यूक्रेनियन Air force कमांड ने Russia के top notch fighter aircraft Sukhoi 35 को मार गिराया है। तेईस April के रिपोर्ट के मुताबिक Ukraine के द्वारा टोटल सत्रह एयर टारगेटों को हिट किया गया है, जिनमें तीन aircraft मतलब Sukhoi 34, Sukhoi 35 और Sukhoi 25 तो है ही, साथ में पांच cruise missile और नौ operational tactical unmanned aerial vehicle probably Russian Orlan-10 UAV है। हालांकि Ukraine के द्वारा किसी भी तरीके के ऐसे सॉलिड प्रूफ नहीं दिखाया गया जिससे यह साबित हो कि Ukraine ने Su-35 को मार गिराया है। हालांकि दोस्तों, ये पहला ऐसा रिपोर्ट नहीं है जहां पे Ukraine के द्वारा Su-35 एयरक्राफ्टों को मार गिराने का दावा किया गया हो। इससे पहले चार April के दिन Ukraine के तरफ से दावा किया गया था कि Ukraine के एयर डिफेंस मिसाइल ने Russia के एक Su-35 aircraft को हिट किया, जिसमें कि pilot को भी बाद में कैप्चर कर लिया गया। इसके अलावा ये भी रिपोर्ट है कि Ukraine ने Russia के एक Su-34 bomber को भी मार गिराया है। दोस्तों, इससे एक तरीके से साबित हो रहा है कि Russia और Ukraine का ये जो लड़ाई है, इसे जिस तरीके से Russia के द्वारा सोचा गया था उस तरीके से अंजाम देना फिलहाल पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Sukhoi 35 फ्लैंकर ई एयरक्राफ्टों को एक पुराने surface-to-air missile के द्वारा मार गिराया गया था, जबकि उस दरमियान Sukhoi 35 एयरक्राफ्टों के द्वारा अपने टैक्टिक्स को एडजस्ट करते हुए एयर सुपीरियरिटी मिशनों को अंजाम नहीं दिया जा रहा था, बल्कि Ukraine के एयर डिफेंस सिस्टम को सप्रेस किया जा रहा था। दोस्तों, पिछले बार जो Su-35 एयरक्राफ्टों को मार गिराने का दावा किया गया था, उसमें यह भी खबर आया था कि असल में उसे कोई एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम नहीं बल्कि एक पुराने surface-to-air missile मतलब एस वन ट्वेंटी ने मार गिराया था। इवन तब ये भी खबर आया था कि एयरक्राफ्टों के द्वारा एयर डिफेंस ऑपरेशन या फिर कहे तो दुश्मन के एयर डिफेंस को तबाह करने के मिशनों को अंजाम दिया जा रहा था और उस समय ये भी खबर आया था कि Russia के पास काफ़ी कम संख्या के प्रिसीजन गाइडेड हथियारों को होने के कारण रशियन बॉम्बर, फाइटर बॉम्बर और एयरक्राफ्टों को काफ़ी लो फ्लाई करते हुए रिस्क लेके यूक्रेनियन ठिकानों को निशाना बनाया जा रहा है। शायद इन्हीं कारणों की वजह से सुखोई 35 एयरक्राफ्ट का भी शिकार बना। पर दोस्तों, लड़ाई के शुरुआती दिनों में सुखोई 35 एयरक्राफ्टों को लेकर जिस तरीके का खबर आया था, वो Ukraine के लिए अधिक चिंता का विषय था, क्योंकि उस दरमियान Ukraine के एस थ्री जैसे एयर डिफेंस मिसाइल हो या फिर Ukraine के मिग 29 जैसे एयरक्राफ्ट हो, सभी सुखोई 35 के सामने एक तरीके से खिलौना बन गया था। सुखोई 35 एयरक्राफ्टों के द्वारा लड़ाई के शुरुआती दिनों में कई सारे यूक्रेनियन एयर डिफेंस सिस्टम और एयरक्राफ्टों को तबाह किया गया था, जबकि उस दरमियान यूक्रेनियन मिलिट्री का कहना था कि दुश्मन के पास अधिक संख्या के एयरक्राफ्ट और अधिक संख्या में हथियार होने के कारण Ukraine को ऐसा नुकसान हो रहा है। पर लड़ाई जब से लंबा खींचते जा रहा है, तब से Russia का नुकसान का संख्या भी बढ़ते जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि सुखोई 35 एयरक्राफ्टों को दुनिया के सबसे बेहतरीनतम एयरक्राफ्टों में गिना जाता है। इवन इसके मैन्यूवरेबिलिटी का क्षमता भी कई सारे आधुनिक एयरक्राफ्टों के मुकाबले में काफ़ी अधिक है। सुखोई 35 एयरक्राफ्टों को असल में सुखोई 27 एयरक्राफ्टों के फैमिली के ही रूप में डेवलप किया गया था। असल में सोवियत जमाने के आखिरी दौर में इन एयरक्राफ्टों का पहला टेस्ट हुआ था और उस दरमियान एयरक्राफ्टों को सुखोई 27 एम कहा जाता था। पहली बार इसका फ़्लाइट 28 जून 1988 में हुआ, लेकिन बाद में इन एयरक्राफ्टों को संपूर्ण रूप से बदल के सुखोई 35 एस के रूप दिया गया और इसका तब फ़र्स्ट फ़्लाइट 19 फरवरी 2008 में हुआ। साल 2014 से इन एयरक्राफ्टों को Russian Air force के बेड़े में शामिल किया गया और दोस्तों फ़िलहाल इसे Russian Air force के अलावा इजिप्शियन एयरफोर्स और चाइनीज़ एयरफोर्स के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। आखिरी रिपोर्ट मतलब दिसंबर 2021 के रिपोर्ट के मुताबिक Russian Air force के बेड़े में ऐसा करीबन 103 एयरक्राफ्ट ऑपरेशनल है, जबकि चाइनीज़ बेड़े में 24 और इजिप्शियन बेड़े में 17 ऐसा एयरक्राफ्ट ऑपरेशनल है, जबकि इजिप्ट की तरफ़ से टोटल 24 एयरक्राफ्टों को खरीदने का ऑर्डर दिया गया है। दोस्तों सुखोई 35 एयरक्राफ्टों के अगर स्पेसिफिकेशन को देखा जाए तो ये केवल मात्र एक पायलट से ही ऑपरेट होता है और ये एयरक्राफ्ट काफ़ी बड़ा और काफ़ी भारी भरकम एयरक्राफ्ट भी है। रिपोर्ट के मुताबिक सुखोई 35 एयरक्राफ्ट असल में 21.9 मीटर लंबा मतलब 71 फीट 10 इंच लंबा है। दूसरी तरफ़ इसका विंग स्पैन भी करीबन 15.3 मीटर मतलब 50 फीट 2 इंच के आसपास है। एयरक्राफ्ट का हाइट 5.9 मीटर मतलब 19 फीट 4 इंच है, जबकि एयरक्राफ्ट के विंग एरिया करीब करीब 62 मीटर स्क्वायर मतलब 670 स्क्वायर फीट के आसपास है। दोस्तों, एयरक्राफ्ट के अगर वज़न को देखा जाए तो इसका एम्प्टी वेट करीब करीब 19,000 किलोग्राम है, जबकि इसका ग्रॉस वेट 50 प्रतिशत इंटरनल फ्यूल के साथ करीबन 25,300 किलोग्राम है। लेकिन इसके मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट काफ़ी अधिक है और करीब करीब 34,500 किलोग्राम के आसपास है। एयरक्राफ्ट के इंटरनल फ्यूल कैपेसिटी भी काफ़ी अधिक है और रिपोर्ट के मुताबिक ये एयरक्राफ्ट इंटरनली 1500 किलोग्राम के फ्यूल को कैरी कर सकता है। दूसरी तरफ़ दोस्तों, इनमें जो दो इंजन का इस्तेमाल किया गया है, वो भी काफ़ी ताकतवर इंजन है। रिपोर्ट के मुताबिक इसमें दो Satan A L forty one F one S after burning turbofan engine का इस्तेमाल किया गया है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता 86.3 किलोन्यूटन ड्राई थ्रस्ट का है, जबकि 137.3 किलोन्यूटन के आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट को भी ये इंजन प्रोड्यूस कर सकता है। कुछ रशियन रिपोर्टों के मुताबिक इमरजेंसी पावर का इस्तेमाल करके ये इंजन 142.2 किलोन्यूटन थ्रस्ट तक भी जनरेट कर सकता है। और ये जो इंजन है, इसे लेकर रशियन मीडिया का दावा है कि ये सुपर क्रूजर वाला इंजन है मतलब बिना आफ्टर बर्निंग का इस्तेमाल करके भी ये एयरक्राफ्टों को सुपरसोनिक रफ्तार में उड़ान भरने में मदद कर सकता है। दोस्तों एयरक्राफ्टों के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो सुखोई 35 एयरक्राफ्ट हाई ऑल्टीट्यूड में करीब करीब 2400 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार मतलब मार्क 2.25 के रफ्तार से उड़ान भर सकता है, जबकि लो ऑल्टीट्यूड मतलब सी लेवल पे यही रफ्तार करीबन 1400 किलोमीटर पर आवर मतलब मार्क 1.13 के आसपास होता है। जबकि इसके जो सुपर क्रूजर कैपेबिलिटी है, वो मिड ऑल्टीट्यूड में करीब करीब मार्क 1.1 मतलब 1170 किलोमीटर पर आवर होता है। एयरक्राफ्टों के अगर रेंज को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक हाई ऑल्टीट्यूड में ये एयरक्राफ्ट 36 किलोमीटर रेंज वाला है, जबकि लो ऑल्टीट्यूड में ये लगातार अपने फ्यूल कैपेसिटी के साथ 1580 किलोमीटर तक उड़ान भर सकता है। एयरक्राफ्ट के कॉम्बैट रेंज करीब करीब 1600 किलोमीटर है, जबकि इसके फेरी रेंज मतलब दो एक्सटर्नल फ्यूल टैंक के सहारे उड़ान भरने का क्षमता करीबन 4500 किलोमीटर है। एयरक्राफ्ट के सर्विस सीलिंग मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता करीबन 1800 मीटर मतलब 59,000 फीट के आसपास है। वहीं पे ऊपर में जाने का जो रेट है मतलब रेट ऑफ़ क्लाइंब है वो 280 मीटर पर सेकंड या फिर कह दो 55,000 फीट पर मिनट है। दोस्तों एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाले अगर हथियारों को देखा जाए तो सुखोई 35 एयरक्राफ्ट इंटरनली एक 30 मिलीमीटर के पावरफुल कैनन का इस्तेमाल करता है जिसमें 150 राउंड एमुनेशन रहता है। जबकि इसके अलावा इसमें टोटल 12 हार्ड पॉइंट है जिनमें दो विंग टिप में और 10 अंडर विंग और अंडर फ्यूसलाज है जिसके सहारे ये 8 टन मतलब 8000 किलोग्राम के हथियार और फ्यूल को कैरी कर सकता है। दोस्तों हथियार के रूप में ये जो एयरक्राफ्ट है ये S twenty five air to ground rocket को कैरी करता है जबकि एयर टू एयर मिसाइलों को देखा जाए तो ये आठ R twenty seven E R और ई टी मिसाइल छह R seventy three E M missile बारह R seventy seven M P और टी मिसाइल छह आर सेवेंटी फोर और दो आर थर्टी सेवन मिसाइलों को कैरी कर सकता है। एयर टू सरफेस हथियार के रूप में ये अधिकतम छह के एच ट्वेंटी नाइन एल और टी ई सीरीज़ के मिसाइल और तीन थ्री एम फोर्टीन ई मिसाइलों को कैरी कर सकता है। एंटीशिप मिसाइल के रूप में ये तीन three M fifty four A E one या फिर छह K H thirty one A A D मिसाइलों को कैरी कर सकते हैं। इसके अलावा इसके पास के एच थर्टी फाइव यू मिसाइलों को कैरी करने का भी क्षमता है, जबकि ये एयरक्राफ्ट पाँच के एच फिफ्टी नाइन एम के मिसाइल या फिर एक यॉकहॉन्ट एंटीशिप मिसाइलों को भी कैरी कर सकता है। एंटी रेडिएशन मिसाइल के रूप में ये एयरक्राफ्ट छह K H thirty one P P D मिसाइलों को कैरी कर सकता है या फिर पाँच K H fifty eight U S H E मिसाइलों को कैरी कर सकता है। दोस्तों बॉम्ब्स के रूप में एयरक्राफ्टों के द्वारा आठ K A B five hundred K R TV guided bomb, आठ K A B five hundred L laser guided bomb, आठ K A B five hundred O D guided bomb, आठ K A B five hundred S E satellite guided bomb को कैरी करने का क्षमता है, जबकि इसके अलावा तीन K A B one five double zero K R TV guided bomb, तीन K A B one five double zero L laser guided bomb को भी कैरी करने का क्षमता है, जबकि एयरक्राफ्टों के द्वारा G U V five hundred series के लेजर गाइडेड और टीवी गाइडेड बॉम्ब के साथ साथ जी you we one thousand series के लेजर गाइडेड और टीवी गाइडेड बॉम्बों को भी कैरी करने का क्षमता है। Aircraft में इस्तेमाल होने वाले अगर एवियोनिक्स को देखा जाए तो इसमें Irbis E passive electronical scan array radar O L S thirty five infrared search and tracking system L one seventy five M electronic counter measure सिस्टमों को कैरी करने का क्षमता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।